हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। इस वीडियो पर बात करेंगे रेलवे एलपी एग्जामिनेशन 2024 की, और ये वीडियो स्पेशली होने वाला है कि कैसे आप अपने फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हो कि आपका फॉर्म Accept हुआ है या Reject हुआ है। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि रेलवे द्वारा एक टेंडर निकाला गया था, जिस टेंडर की लास्ट डेट थी चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस। टेंडर की अगर मैं खास बात की बात करूँ तो इस टेंडर के अंदर एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी को इन्वाइट किया गया था ताकि वो आपकी एग्जाम करा सके। तो जिसकी जिसकी लास्ट डेट आज से दो दिन पहले बढ़ाकर क्या कर दी गई, बीस पाँच दो हज़ार चौबीस कर दी गई, जो पहले थी चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस। तो वैसे में आप सोच सकते हो कि अभी तक तो रेलवे की आपकी एलपी की एग्जामिनेशन कौन सी एजेंसी कराने वाली है ये भी फिक्स नहीं हुआ है। और इसी के साथ अगर जैसी ही एजेंसी फिक्स होती है उसके बाद में क्या करता है कि रेलवे आपके पास कुछ ऐसे मैसेज सर्कुलेट करेगा जिसके अंदर ये बताया जाएगा कि आपका फॉर्म किस वजह से Reject हुआ है। जैसा कि इस मैसेज में आप देख पा रहे हो कि जो फॉर्म Reject हुआ है वो इनवैलिड फोटोग्राफ की वजह से Reject हुआ है। तो कुछ ऐसे मैसेज आपको देखने पड़ेंगे। साथ ही रेलवे एक लिंक जारी करेगा और साथ ही इस वीडियो में अपन बात करेंगे कैसे आप खुद से कंफर्म कर सकते हो कि आपका फॉर्म Accept हुआ है या Reject हुआ है। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। इसी के साथ अगर आप रेलवे की किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो चक्षु पब्लिकेशन की बहुत ही बेहतरीन book RPF constable study guide, उसी के साथ 6000 plus TCS MCQ railway reasoning chapter wise solve paper, उसी के साथ 6000 TCS MCQ railway maths chapter wise और 6900 रेलवे सामान्य अध्ययन अवेलेबल है। इन बुक को आप फ्लिपकार्ट और अमेजन और स्नैपडील तीनों साइट से मंगा सकते हो। और उसी के साथ अगर मैं बात करूं इस बुक की खास बात की तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको इस बुक के फ्रंट पेज पे देखने को मिलेगा। जैसे ये सामान्य अध्ययन वाली बुक की स्लाइड है, इसके अंदर सबसे पहले आपका स्टैटिक जीके हो गया, उसके बाद प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास और साथ साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आपको के साथ साथ सामान्य अध्ययन के जितने भी टॉपिक है सारे आपको अरेंज वे में देखने को मिलेंगे। DESCRIPTION में इसका लिंक मिल जाएगा जहां से आप इसको ऑर्डर कर सकते हो। अब बात करते हैं कैसे आप अपने स्टेटस को देखेंगे। तो सबसे पहले जैसे रेलवे किसी भी एग्जामिनेशन को ऑर्गेनाइज करवाता है तो सबसे पहले एजेंसी फिक्स होती है और उसके बाद में स्टेटस चेक करने के लिए एक लिंक जारी किया जाता है। उस लिंक पे जैसे ही क्लिक किया जाता है तो आपके फॉर्म का स्टेटस दिखाता है, जैसे कि इस स्लाइड में हम देख पा रहे हैं। जैसे ही हम उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के नजर आएगा। इसमें यह बताया जाएगा कि your application is provisionally accepted, मतलब आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली Accept हो चुका है। ये आपके रजिस्ट्रेशन नंबर है और इसी के साथ साथ ये आपका नाम है। इसी के साथ साथ जिन स्टूडेंट्स का Reject होगा उनको क्या दिखाएगा, तो जिन भी स्टूडेंट्स का फॉर्म Reject होगा उनको ये दिखाएगा कि your application has been rejected due to invalid photo, और वहां पे आपकी फोटो दिखाएगा कि ये वाली जो फोटो है उस वजह से आपका फॉर्म Reject हुआ है। तो फोटो को लेकर आपका कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो कि आपका फॉर्म Accept होगा या Reject होगा। फोटो इन केस उसी केस में Reject होगा, जैसे कि कई स्टूडेंट्स का बार बार कमेंट आता रहता है मेरी फोटो का बैकग्राउंड ब्लू है, मेरी फोटो का बैकग्राउंड ग्रीन है। तो रेलवे ने स्पेशली मेंशन किया था कि आपकी फोटो का बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। हो सकता है कि क्लियरली विजिबल हो आपकी फोटो तो उस वजह से आपका फॉर्म Reject नहीं हो, लेकिन रेलवे Reject कर सकता है अगर आपकी फोटो का बैकग्राउंड अदर कोई कलर है तो। तो आप स्पेशली ध्यान रखें, आप अपने फॉर्म के अंदर देख लें कि आपने किस तरह का फोटो अपलोड किया था। साथ इस बारे में सोच के अभी कुछ भी मतलब नहीं निकलने वाला।
अभी आप इतना कंफर्म कर सकते हो कि आपकी मेल पे जाके आपको आरआरबी सर्च करना है। उसी के साथ साथ आपको आरआरबी के कुछ मेल मिलेंगे, जिनके अंदर अगर मैं बात करूं तो पहला मेल मिलेगा आपको जैसे ही आपने आरआरबी पे अकाउंट क्रिएट किया। सेकंड जो मेल मिलेगा वो आपका मिलेगा पेमेंट सक्सेसफुल का। और उसी के थर्ड मेल की अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर साफ साफ लिखा होगा कि you have successfully submitted your application, मतलब आपने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया आपका एप्लीकेशन। उसके बाद में जैसे ही अपन बात करेंगे तो ये सारी तीन चार बातें थी जो आपको ध्यान में रखनी है। और इसी के साथ अगर मैं बात करूँ कि कब तक आपको स्टेटस दिखाने लग जाएगा, तो मेरी मान के चलो कि इस मंथ की अगर मैं बात करूँ तो इस मंथ में तो एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी अगर फिक्स हो जाए तो वो भी रेलवे के लिए बहुत बड़ी बात होगी। और साथ ही नेक्स्ट मंथ आप सबको पता है कि एग्जाम की टेंटेटिव डेट दी गई है, तो आपकी नेक्स्ट मंथ एग्जाम होने की बहुत कम पॉसिबिलिटीज है, बहुत ही रेयर केस में आपकी एग्जाम नेक्स्ट मंथ स्टार्ट हो सकती है। तो इसी के साथ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए क्योंकि सब्सक्राइबर काफ़ी कम हो रहे हैं, वीडियो काफ़ी लोग देख रहे हैं। तो अगर आप आपके लिए ये चैनल थोड़ा बहुत भी इन्फॉर्मेटिव है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मुझे और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसे ही रेलवे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।